हेलो एवरीवन, हाय, कैसे हैं आप सब लोग दोस्तों। मेरा नाम है उर्वशी जोशी एंड ये है मेरा channel triple three Highpriestess. आज के दिन में ये मेरा तीसरा वीडियो हो सकता है एक और वीडियो भी आ जाए इसके बाद, और वो भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा। पर इस वीडियो में मैं बात करूँगी चैनलिंग वीडियोज़ की सच्चाई। चैनलिंग वीडियोज़ आप लोग फॉलो करते हैं। पुराने ज़माने में क्या होता था, जब मैं छोटी थी तो हमारे गली में किसी आंटी पे देवी आती थी और सारे के सारे लोग ट्यूसडे को या फ्राइडे को जो है उनके चरणों में जाके बैठ जाते थे। वो बाल खोल के रखती थी और वो चिल्लाती थी और एक एक करके सब लोग उनके सामने जाते थे, अपने सवाल पूछते थे, वो कुछ कुछ जवाब देती थी। ये होता था पहले। अभी ये कुछ नया चेंज हो गया है। अभी क्या हो रहा है कि जो जो मतलब <laughs> चैनल्स हैं जिनके ऊपर जो है शक्तियाँ आती हैं या जिनको यूनिवर्सल गाइडेंस है जिनके पास, या जिनके थर्ड आई खुले हुए हैं, जिनके पास इंट्यूटिव पावर है, जो क्लियर वॉइस हैं, वो क्या करते हैं, उन्होंने चैनल्स खोल रखे हैं और वो अपने मैसेजेस देते हैं। लोग उनके चैनल्स को विज़िट करते हैं और कई बार उनसे उनकी चीज़ें रेजोनेट होती हैं तो वो खुश होते हैं और वो बार-बार उन चैनल्स की तरफ जाते रहते हैं। ठीक है, तो अब, अब आ, अभी एट प्रेजेंट में क्या हो रहा है, रियलिटी में अभी क्या हो रहा है, बहुत सारे लोग जिनकी की अवेकनिंग हुई and they are not balance even, जिनका थर्ड आई भी इम्बैलेंस है, अभी वो इसी स्टेट में, क्योंकि YouTube is a free platform, तो बहुत सारे लोग जो हैं वो इस प्लेटफॉर्म पे जो है अपने अपने चैनल खोल के अपनी अपनी चीज़ें उन्होंने देनी शुरू कर दी हैं। अगर आप कई सारे चैनल्स देखो तो वो अवेकनिंग के नाम पे उनकी खुद की कोई ऑथेंटिक नॉलेज नहीं है, क्या उन्होंने एक्सपीरियंस किया वो नहीं है उनका, ठीक है, उनको क्लैरिटी भी नहीं है। वो सिर्फ चैनल मैसेजेस के बेस पर ही पूरा वीडियो खींच मतलब चैनल खींच रहे हैं। जबकि रियलिटी ये है, जब आप अवेकनिंग प्रोसेस में आते हैं तो आपके पास धीरे-धीरे ज्ञान बढ़ता है, नॉलेज बढ़ता है, क्लैरिटी बढ़ती है और जो आपके एक्सपीरियंस होते हैं आप उस जगह पे शेयर करते हो और उससे लोगों को बेनिफिट होता है। लेकिन ज़्यादातर अवेकन सोल्स क्या कर रहे हैं कि बिना हील्ड बिना हील हुए वो इन सब चीज़ों को देना शुरू कर देते हैं। इन चीज़ों को मैंने भी स्टार्ट किया था 2020 में चैनल मैसेज शेयर करना। उस वक्त मेरी खुद की एनर्जी जो है वो सेक्रल चक्र पे थी और उस टाइम पीरियड में कुछ समय के लिए डेफिनेटली मैंने जो है मास्कुलिन से रिलेटेड चैनल मैसेजेस दिए हैं और वो सारे के सारे जितने भी मैंने दिए उस टाइम पीरियड में वो बिल्कुल रेजोनेट होते थे और उसी की वजह से मेरा जो मतलब सारे लोग मुझसे देश विदेश से जुड़े भी। ठीक है, अभी मेरी खुद की एनर्जी उस, उस जगह से ऊपर उठे, तो अभी मुझे ज्ञान में रहने का, ठीक है, और चीज़ों की गहराई में जाने में, गुरुओं के सानिध्य में रहने में, इसमें ज़्यादा मुझे अच्छा लग रहा है। तो मेरा मन नहीं करता क्योंकि उस जगह या उस क्लास को या सेक्रल वाले जो लेवल है उसको मैं क्रॉस कर चुकी हूँ। तो ये प्रोसेस जो है ये असेंशन का है, नीचे से ऊपर उठने का है, नेगेटिव्स के हटने का है। परंतु बहुत सारे लोग जो हील बैलेंस नहीं है और वो बस एक ही जगह अटक गए हैं, उनकी एनर्जी अटक गई है एक्चुअली में।
और वो लंबे समय तक बस अपने चैनल पे जो है एक ही तरीके की बातें करने पे लगे हुए हैं, ठीक है। बहुत सारे लोग उनको विज़िट करके उनको सुन रहे हैं। जैसे पुराने ज़माने में मैंने आपको बताया ना कि वो किसी एक लेडी पे देवी आ जाती थी तो सारे लोग वहाँ उसके चरणों में बैठे रहते थे और एक एक लाइन लगा के उनसे देवी से वो पूछ रहे हैं कि मैं एग्ज़ाम में पास हो जाऊँगी, ये हो जाएगा, मेरे घर में ये हो रहा है, और तब वो जो है ऐसे। लेकिन आज की डेट में हमें पता है कि ये जो उछलना कूदना झपट्टा, मतलब जैसे पहले कोई करते थे ना, जैसे नाच रहे हैं उछल रहे हैं, वो वो इसलिए करते थे जब उन पे देवी देवता आते थे क्योंकि उनके चक्रास में अभी भी ईगो भरी हुई है, यानी कि नेगेटिविटी या सप्रेस इमोशंस भरे हुए हैं, इसकी वजह से वो ऐसे चिल्लम चिल्ली कर रहे हैं या इसलिए वो उछल रहे हैं। आज की डेट में सबको पता है कि भाई हमने अपने चक्रा क्लेंस कर लिया, अब हमको ऐसे नहीं उछलने की ज़रूरत है। आराम से कुंडलिनी शक्ति ऊपर उठ रही है और जो भी देना है वो एक्सप्रेस कर रही है पर्सन के थ्रू, बस। तो <clears throat> channelling video में क्या हो रहा है कि मैं जो अभी जिस तरीके की चैनलिंग वीडियोस मैं देख रही हूँ, यूनिवर्स का मैसेज आपके लिए ये है, साईं बाबा जी ने आपके लिए ये मैसेज भेजा है, माता काली का आपके लिए ये मैसेज आया है, या फिर आपका पर्सन ये सोच रहा है। भगवानों को भी नहीं रहे हैं, भगवानों को भी इन्होंने पकड़ लिया है और भगवानों का नाम ले लेके ये अपने चैनल को और खींच रहे हैं, ठीक है। जबकि एक्चुअली में इनको अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करने चाहिए ताकि लोग क्लैरिटी में आएँ, ताकि लोग भी ऐसे उछलना, इसमें मतलब हालत ख़राब हो जाती है ना बंदे की अवेकनिंग के बाद, उसके चक्र इतने भरे रहते हैं, तो <clears throat> वो क्लैरिटी बजाय उन्होंने बस यही सब करने पे लगे हुए हैं कि माता काली ने ये मैसेज दिया, साईं बाबा जी ने ये मैसेज दिया, या आपका पर्सन ये सोच रहा है। तो <clears throat> अब मैं आपको बताती हूँ कि कब तक आप, जैसे मैं भी इस चैनल पे वीडियोस बनाती हूँ चैनलिंग के, बट मैं कोशिश करती हूँ कि मैं ऐसी कोई बात आप लोगों के साथ शेयर ना करूँ जो आपको बेचैन कर दे वो सुनने के बाद, ठीक है। और मैं हाई वाइब्रेशनल सॉन्ग्स को या जो भी अच्छी चीज़ें मुझे रिसीव हो रही है, सिर्फ और सिर्फ उस चीज़ को आपके साथ शेयर करती हूँ। और, और जितने भी हम इंट्यूटिव लोग होते हैं जिनकी इंट्यूशंस काफ़ी हाई है, थर्ड आई चक्रा इनका खुला रहता है and at the same time balance भी रहता है। हमें काफ़ी मैसेजेस मिलते हैं, we are guided, clairvoyance होते हैं हम, है ना। और हमारे को जो भी ड्रीम्स आते हैं वो काफ़ी क्लीन क्रिस्टल क्लियर होते हैं, काफ़ी साफ साफ मुझे मतलब हमको मैसेजेस मिलते हैं उसमें। तो क्लियर वॉइंस होते हैं, इंट्यूटिव होते हैं, गाइडेड होते हैं, और साथ में हमें जो ड्रीम्स के थ्रू भी गाइडेंस आती है वो भी काफ़ी क्लियर होती है, और उसी के बेसिस पर हम आप लोगों को बता पाते हैं। ये सब कुछ हो पा रहा है ये थर्ड आई चक्र की वजह से। तो जो मेरे पास है वो आपके पास भी तो हो सकता है ना। कब तक आप ऑडियंस बन के या इन लोगों को ऐसे सुनते रहेंगे? हो सकता है they are imbalance. जो लोग इम्बैलेंस होते हैं उनका क्या रहता है, उनको माइग्रेन्स होते हैं, उनके थर्ड आई में यहाँ पे बीच वाली जगह पे दर्द होता रहता है, या फिर उनको वो अपनी इमेजिन जो उनको रॉन्ग इमेजिनेशंस हो रही हैं उसको वो यूनिवर्स का मैसेज समझ के समझते रहते हैं।
तो ये भी रहता है। <clears throat> तो मैं ये कहना चाह रही हूँ कि कब तक आप लोग जो हैं, लोगों पे डिपेंड रहेंगे कि इस चैनल को, उस चैनल को, उस ये सब विज़िट करते रहो। आप अपने थर्ड आई को जो है ओपन करें और उसके बाद उसको बैलेंस करें। आपको खुद खुद भी आप गाइडेड होने लगोगे, खुद को भी आपको मैसेजेस रिसीव होने शुरू हो जाएँगे, खुद को भी आपको क्लैरिटी मिल जाएगी। दो आँखों से आप बाहर की दुनिया देख रहे थे, आप थर्ड आई खुलेगी तो आप वो सब भी देख पाओगे जो पहले आपको नहीं दिखाई देता था, जो पहले आपको नहीं समझ में आता था। आपकी भी इंट्यूशन हाई हो जाएँगी, आपको भी हो सकता है ड्रीम के थ्रू पूरी मिले, है ना। बट इसके साथ साथ इसको ओपन करने के बाद इसको बैलेंस करना भी आना चाहिए, ठीक है ना। और क्योंकि अगर बैलेंस नहीं किया तो फिर वो पागलों वाली बातें शुरू हो जाएँगी, जैसे कि आप कई सारे चैनल्स पे सुनते हैं बेमतलब की, आज ये हो रहा है, आज उसने ये सोच लिया, आज वो ये ये फालतू की बातें, आज मुझे ये रिसीव हुआ, आज मुझे वो रिसीव हुआ, फिर वही ड्रामे चलते रहेंगे, दिमाग एकदम मेंटल भी हो सकता है। तो वही कह रही हूँ ना कि पावर के साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आती है। अब ये है कि आप चैनलिंग वीडियोस वाले जितने भी चैनल विजिट करते हैं, चाहे वो मेरा चैनल हो या किसी और का चैनल हो, उन पे भी डिपेंड होने की ज़रूरत नहीं है। अपने थर्ड आई को आप स्ट्रॉन्ग कर लेना और मतलब ओपन कर लें, उसके बाद इसे बैलेंस कर लें, आपको भी वो सारी चीज़ें रिसीव होनी शुरू हो जाएँगी जिन पे आप डिपेंड हो रहे हो चैनलिंग वीडियोस में जा जा के। ओके, दूसरी चीज़ ये है कि ज़्यादातर इन चैनल्स पे जो लोग विज़िट कर रहे हैं, अभी मैंने तो जितने भी लोग देखे हैं, मैंने तो यही देखा है कि वो तो रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं। कोई प्रेमी की तरफ से दुखी है तो कोई जो है जिस किस, किसी की किसी को किसी की शादियां ही नहीं हो रही हैं, शादी हुई तो पति से लड़ाइयाँ हो रही हैं, एक शादी टूट रही है दूसरी शादी टूट रही है, बस यही चल रहा है। या लड़कियों के केस में ये हो रहा है कि आ, एक बॉयफ्रेंड छूट रहा है, फिर दूसरा बॉयफ्रेंड, तीसरा बॉयफ्रेंड, यही उनका चल रहा है। तो ये ये को थोड़ा रुक के ना थोड़ा समझो कि ये मेरे साथ क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है मेरे साथ, मेरी क्यों नहीं जम आ रही है, मैं मतलब मैं एक पार्टनरशिप की हैप्पीनेस को एक्सपीरियंस क्यों नहीं कर पा रही हूँ। तो जैसे मैंने बोला कि अगर आपको भी ये इंट्यूशन पावर्स चाहिए या आपको भी चाहिए कि आपको मैसेजेस मिले ढंग के, तो इसके लिए पहली बात यह है कि आपको डिपेंडेंसी ख़त्म करनी है और अपने ऊपर काम करना शुरू करना है अपने थर्ड आई पे, और उसके बाद इसको बैलेंस करना भी सीखना है, ठीक है। उसके अलावा रिलेशनशिप में आप स्ट्रगल कर रहे हो, प्रेमी के साथ अगर आप परेशान हो, कोई लड़की है उसके बॉयफ्रेंड के साथ उसका नहीं जम रहा है, वो बॉयफ्रेंड के पीछे भाग रही है, लड़का छोड़ छोड़ के भाग रहा है, लड़की भाग रही है उसके पीछे, वो छोड़ छोड़, वो समझ ही नहीं रहा उसको कि ये मेरे काबिल है, उसको लग ही नहीं रही वो अपने काबिल, ठीक है।
क्यों नहीं लग रही है? शायद कुछ होगा उसमें जो उसने अपने अपने अंदर डेवलप नहीं किया है। तो अगर आप किसी बॉयफ्रेंड को लेके परेशान हो तो आप जो है अपने प्रेमी को लेके परेशान हो तो अपने रूट चक्र पे काम करो, बजाय कि ये चैनलिंग वीडियोस को देखते रहना हर रोज़। ये देखने से तो आप अपनी जो अग्नि है और बढ़ा रहे हो के लिए, उसे परेशान करोगे अननेसेसरी। इससे बढ़िया है कि आप वो जैसा चाहता था आपको वैसे बन जाओ, आप काबिल बनो। हो सकता है कि जो आपको छोड़ के गया है, जिस भी वजह से आप उसे पसंद नहीं थी, हो सकता है कि जब आपने अपने ऊपर काम करना शुरू किया, आप इतने काबिल बन गए कि जब वो अपने आप ही आ रहा है और अब आपको इंटरेस्ट नहीं रहा उसमें, अब आपकी एनर्जी इतनी हाई हो गई है कि आपको आपको ही नहीं चाहिए वो। होता है ऐसा बहुत सारे लोगों के साथ। दूसरी चीज़, बहुत सारे लोग इन चैनल्स पे आते हैं क्योंकि उनके अपने हस्बैंड के साथ डाइवोर्स हो रखा है, हस्बैंड के साथ बन नहीं रही है, ये वो, शादी पे शादियाँ टूट रही हैं। तो यहाँ पे मैं कहूँ, एक दो चीज़ें कहूँगी। एक तो भाई सूर्य चक्र पे काम करो, मणिपुरा चक्र पे, <clears throat> तीसरे चक्र पे, नीचे से तीसरे चक्र पे, बृहस्पति और सूर्य का वर्चस्व होता है इस चक्रा पे, इस चक्र को हील करो आप, ठीक है। और दूसरी चीज़ ये है कि अपने हार्ट चक्रा को भी आप थोड़ा खोलो, ठीक है। जब हम इम्बैलेंस होते हैं तो हम सोचते हैं कि सारी कमियां लोगों में हैं। जब हम थोड़े अवेकन होते हैं तो हमें समझ आता है हमें तो खुद के ऊपर काम करना है। ओके, सो चैनलिंग वीडियोस के ऊपर डिपेंड मत हो। अगर आपको बड़ा अच्छा लगता है कि वाह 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 उर्वशी मैम में क्या बात है कि इनको सारी चीज़ें देती हैं, या कोई और चैनल है आप बड़े इम्प्रेस हो उनसे, तो आप अपने अंदर भी वो क्वालिटी डेवलप कर लो, आप अपना भी थर्ड आई खोल के उसको बैलेंस कर लो। ओके, डिपेंडेंसी किसी भी चीज़ में सही नहीं है। दूसरा, रिलेशनशिप को स्ट्रगल कर रहे हो तो दोनों चीज़ें मैंने मेंशन कर दी है। तो ये था मेरा चैनलिंग वीडियो पर लेके वीडियो। I hope आप लोगों को अच्छा लगा हो। Thank you so much, bye bye, take care.